अच्छा आदित्य, हमने देखा कि लखनऊ में अभी जो कुछ भी हुआ, कल की का वाकया भी योगी आदित्यनाथ सदन के अंदर कह रहे थे। यहाँ पर दो चीजें हुई, जब उन्होंने अपराधियों का नाम लिया, उन लड़कों का नाम लिया, तो एक यादव समाज से आता है और एक अल्पसंख्यक समाज से अरबाज का नाम उन्होंने वहां सदन में लिया। दो और गिरफ्तारी उसी समय हो चुकी थी जो कि ओबीसी समाज से आते थे। क्या बीजेपी कहीं भी उत्तर प्रदेश में हो या फिर किसी भी राज्य में हो जहां चुनाव होने हैं, बहुत स्ट्रैटेजिकली गेम खेल रही है? क्या यही वजह है कि बहुत सद करके, चाहे वो योगी आदित्यनाथ हो, चाहे वो आ, फिर बीजेपी के कई बड़े नेता हो, वो बहुत सद करके बयानबाजी कर रहे हैं? टारगेट सीधा सपा है और साथ में कांग्रेस उत्तर प्रदेश में। क्या यही वजह है कि योगी आदित्यनाथ ने बड़ा सोच समझ कर यहाँ खेला?
देखिए, योगी आदित्यनाथ हो, नरेंद्र मोदी हो, अमित शाह हो, बहुत सोच समझ के आगे चलते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर हम अपराध की बात कर रहे हैं तो हो क्या रहा है, आप देखिए, आप मैं आपसे खुद भी बात करें अपन जब, तो सबसे पहले योगी आदित्यनाथ की इमेज मतलब लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करना। एक समय था जब उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर को लेकर ये लोग बात करते थे कि डर लगता है, लेकिन योगी आदित्यनाथ के आने के बाद लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल हुआ।
हम्म।
और योगी आदित्यनाथ की सबसे बड़ी ताकत यही थी कि अगर अवैध मकान है, बुलडोजर, या कुछ और इशू है, कोई अपराधी है तो उसको जेल जाना ही होगा।
हम्म।
और वहां पर अपराधी को डर लगता था, ऐसा समय आ गया था।
हम्म।
लेकिन अब जब पूरे उत्तर प्रदेश में जनता ने सबसे ज्यादा लोकप्रिय चीज योगी आदित्यनाथ की लॉ एंड ऑर्डर में ताकत थी, वही विपक्ष ने किया।
हम्म।
विपक्ष ने उस मिथ को तोड़ने की कोशिश की और कहा कि देखिए कैसे आ, सब भ्रष्ट हैं, कैसे योगी के आसपास के जितने भी ब्यूरोक्रेट हैं वो भ्रष्ट हैं, कैसे क्या चीजें हो रही हैं, बार बार भ्रष्टाचार का जिक्र किया, लॉ एंड ऑर्डर खराब है इसका जिक्र किया, बहुत सारे जो डे टू डे मुद्दे होते हैं विपक्ष ने उसे उठाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक उसी बात पर अब योगी आदित्यनाथ ने भी लॉ एंड ऑर्डर का जिक्र उठाया और ये बताया कि अगर समाजवादी की सरकार आएगी तो जिन दो आपने जिक्र किया है, जिन दो समुदाय का, वो आप पे हावी होंगे।
हम्म। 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 अपराधियों जी। हम्म।
तो आप सोच समझ के देखिए, ये तो पता है कि यादव वोट नहीं करेगा बीजेपी को, अल्पसंख्यक वोट नहीं करेगा बीजेपी को, लेकिन जो बाकी के समुदाय हैं उनको बताया है कि याद कीजिए जब बसपा और सपा की सरकारें थी तो आपके साथ क्या होता था।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और आप देखिए ये आगे किस दिशा में जाएगा। कल मैं एक बहुत महत्वपूर्ण आला कमान के करीबी व्यक्ति जो उत्तर प्रदेश से आते हैं उनसे बात कर रही थी, तो उन्होंने कहा कि हमें याद है कि उसी समय जब नौ दिन दुर्गे होते हैं और उसी समय अजान भी कई बार वो जो पढ़ी जाती है नमाज, तो किस तरीके का भेदभाव होता था जब सपा की सरकार थी।
जी। जी जी। हम्म।
जब नौ दुर्गे बैठती थी तब उस समय ना स्पीकर चल सकते थे, लेकिन वहीं अगर सड़क पे नमाज पढ़ने की बात होती थी, हालांकि आज जो हम ये बात कर रहे हैं ये बहुत आज के 21वीं सदी में ये नहीं होनी चाहिए।
हम्म।
21वीं सदी में हम जब सेक्युलरिज्म की बात करते हैं तो सबको जो भी प्रैक्टिस धर्म करनी है वो कर सकते हैं, लेकिन जाहिर तौर पे जब हम राज्यों में जाते हैं, वहाँ की प्रथाओं पे जाते हैं, तो इस तरह की स्थितियों को याद दिलाया जा रहा है।
जी।
तो एक बार फिर योगी आदित्यनाथ ने बताया कि अगर सरकार आती है सपा की तो आपके साथ क्या होगा, कांग्रेस की तो आपके साथ क्या होगा।
हम्म। जी अदिति, ठीक है। हम्म। यानी अदिति एक स्ट्रैटेजी के साथ, चाहे योगी आदित्यनाथ हो, चाहे प्रधानमंत्री मोदी हो या फिर गृह मंत्री अमित शाह, वो इन टोटलिटी एक स्ट्रैटेजी के साथ चल रहे हैं।